हेलो दोस्तों नमस्ते जैस्री किचन कुमें फिर से आपसे विकाद स्वागत है तो आज मैं रक्षा वंदन के सुब अफसर पर खास मीठाई लेके आई हूँ जो की आम से बने गए हैं तो चलिए इसके रेसिपी दिखाती हूँ तो यह देखिए सबसे पहले मैं दो आम ली हूँ मालदा आम है बहुत मिठा आम है गुद्दा वाला आम है और यह चीनी ली हूँ 100 ग्राम और मिल्क पॉडर ली हूँ और यह है नार्यल का भुसी या नार्यल का बुरादा जो बोलिए तो यह मैं ले ली हूँ आप अब उसके बाद देखिए एक जाड में आम को चीन कर सारा जो उसका गुद्दा है वह मैं इसमें आम के आम का जो गुद्दा सारा है वह जाड में मिक्स कर लूँगी पिस लूँगी अच्छे से ताकि उसमें आम का टुकरी नहीं रहे कि तो मैं 30 ग्राम नायल के पप्रादा में दो आम अधा केजी आम लग जाता है तिससे अच्छा फिलेवर आता है आप चाहे तो कच्चे नायल को भी यूज़ कर सकते हैं वो ऑर ज्यादा बनता है तो मैं नायल के पप्रादा से इंच्वेके बिड़एन यह ने बहुत अच्छे से पेश्ट बन गया है कहीं भी गुठली नहीं है आम के तो अब देखिए ग्यास ओन कर ली हूं और करहाई चरहा दी हूं अब सबसे पहले इसमें करहाई गरम हो जाने के बाद सभी आम के जो प्योरी है वो मैं इसमें डाल दूँगी तो धियान दे हैं अब इसमें मैं को मिल्क पोडर डीजान उनानौश है कि मैं अच्छे से और उसके बाद जब मिल जाने के ले नाला कि इस बुरादा जब डालिए तो उसी टैम में मिल्क पॉडर भी डाल दीजिए तो दिकत नहीं होगी तो चलिए मैं फिर भी था मेहनत लगा तो मैं बहुत अच्छे से मिल्क पॉडर को मिला ली हूं और यह सभी मिसरन अच्छे से मैं चला लेती हूं ताकि करहाई में चिपके नह है वह छोख लेना चाहिए समझ में आज आना चाहिए जो अभी लड़ू बनने के लाइक हो गया है तो यह सभी कराई से अलग हो गये हैं तो ये देखे ुदेखने से पता चलता है यह तयार हो गया है यह तो इसी तरह धीर धीर से चला ते रहूंगी छोड़ना नहीं आना है मीडियम लोग पे अब ग्यास को बंद कर लेती हूं और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देती हूं तो यह मिठाई बहुत ही टेश्टी बनता है इस रक्षा बंधन पर जरूर बनाई है बहुत सारा बंद के त्यार हो जाता है तो यह देखिए बहुत अच्छे से ठंडा हो गया है अब मैं इधर दो चमच के आसपास मैं चीनी ले लिए इसका मैं पॉडर बनाऊंगी दरदरा पॉडर बना ली हूं यह देखिए दरदरा पॉडर बनाना है तो इसे एक कटोरी में निकाल ली हूं अब इधर थोड़ा सा बुरादा ले ली हूं नारेल का में डालना है चारुतरफ मिला लेना है इसके उपर से चीनी का कोड लग जाता है उसके बाद चीनी का कोडिंग लगने के बाद उसके बाद नारेल के बुरादा में डाल के चारुतरफ इसे मिला लूई हूं अच्छे से चिपक गया है चीनी और नारेल के बुरादा तो इस के बाद नायल के बुरादा में में लपेट तूंगी तो इससे क्या होगा तो मिठास अच्छा आता है चीनी का भी फ्लेवर आ जाता है तो इसे तरह सभी लड्डू बना के मैं त्यार कर ली हूं अब इसके उपर से आपको जो भी ड्रेव फूर से सजाना है आप सजा सकते हैं लेकिन मैं बादाम से सजा रही हूं आप चाहे तो काजू के सुछ से भी सजा सकते हैं लड्डू को और इसे बॉल में निकाल रहे हूं इसे एक घंटा के लिए फ्रीज में जरूर रख दे उसस के लड्डू बनकर रेड़ी है अगर यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो इसे लाइक करें सेर करें और मेरे चैनल जैसरी किचन कुईन को सब्सक्राइब जरूर करें मिलती हूं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाए